नमस्कार बच्चों बी ए सेक इंडियर की क्लास में पुना एक बार सभी का स्वागत है जैसा कि हम पहले पढ़ रहे थे संस्क्र साइथ्ति का दियास तो उसी के इंतरगत आज हम यहां पर कालिदास के साइथ्ति का अध्धन करेंगे महा कवी कालिदास जैसा कि पहले भी हमने देखा है कि बहुमों की प्रतिवा के धनीतिया हम सभी जानते हैं वो एक स्रेस्ट महा काववेकार थे और एक नाटक कार थे और गीती काववे की रचना भी उन्होंने की थी इस परकार उनके व्यक्तित्व के बारे में विस्तित चर्चा की गई है और केवल उनका घीती काववे कार के रूप में ही मुल्यांकन नहीं किया जा सकता उनके द्वारा विरचित बहुत सारे काववे हैं जैसे की रितु संहार और मेगदूत की अगर हम बात करते हैं तो रितु संहार और मेगदूत नामक जो करती हैं वो संस्कत गीती काववे की सबसे राचीन उपलग्ध रचनाओं में से एक मानी गई है रितु संहार जो है वो कालिदास द्वारा लिखी गई फिर शर्व प्रथम वी रच्चित प्रथम ट्रती है अर्थारत सबसे पहले कालिदास ने रितु संहार की ही रचना की थी इसलिए उसमें रचना कोच्चल संबंधी पुरोड़त्तव का अभाव है मतलब सबसे पहली रचनाजब कोई करता है तो उसमें इतना श्रेश्ट प्रोड तो नहीं होता है और संस्कत में रितु वर्णन का यही एक मात्र सांगोपांग गरंत जो है मतलब जिसमें पूरी तरह से सारी रितुओं का वर्णन किया गया है उस रूप में केवल रितु संगहार उपलब दोता है और इसमें रितुओं का केवल बाहरी रूप का ही नहीं बलकि कालिदास ने इनका सारी रितुओं का और प्रकरती का जो है सुक्स्म निर्खशन करके प्रेम में साहनुपूती के साथ उनका वर्णन किया है और सारी जो कविता है उसमें युवक इवन व्योक्ती और पती पतनी के साथ रुत्यों के विभिन परिवर्दनों के संबंदों पर बल दिया गया है जहां तक इसके सर्ग और पद्दे की हम बात करें तो इसमें छे सर्ग हैं और 144 पद्दे हैं रितु संगहार में और इसमें ग्रिश्म, वर्षा, हेमंत, शिश्शिल, वसंत सारी रितुओं का वर्णन है और ना किवल रितुओं का वर्णन है बलकि यथा करम वर्णन है और एक के बाद दूसरी रितु के आगमन से जहां प्रकृति के बहाई रूप में नविन्ता आती है विचित्रता आती है वहीं युवक युक्तियों में भी विवित पढ़ने किरना है और श्रांगरिक चेश्टाओं का वर्णन होता है इसमें मानविय प्रणे का कांद संयोग बताया गया है प्रकृति के साथ और प्रतिक रितु जो है वो अपने विशेश्टाओं से प्रेमी की खिर्दियों को अंदित करती हुए इसके भाषा शेलिज की अगर बात की जाए तो अत्यंत सरस इवन शरल भाषा करते हैं से प्रणे संबंद बदलते हैं योक्योती के वही वर्णन है तो प्रेम का तिथी पत्र तिपत्र इसलिए क्योंकि जिस प्रकार कलेंडर बदलता है उसी प्रकार रितुएं बदलती है और उसी प्रकार से संबंद भी बदलते हैं तो इस प्रकार से रितू संहार गीती कावव सबसे स्रेश्ट का वे मान गया है और के और इसको दूद्र का बशन से दूद्र का दूद्र का अंकन गया है महावीर परशाद दिवेदी ने तो यहां तक एदिया कि इस काववे को वही समझ सकता है और वही इसका पूर्ण आनंद महाँ में एक दूत को उठा सकता है जो की स्वयम कवी हो और जिसे कवित्वर की एवं कवी की पैचान हो कवी हर्दे की पैचान हो इसके अगर हम कथानक की बात करते हैं तो में एक दूत जो एक गीती का आववे है और एक एक खंड का आववे भी है इसमें 121 पद्दे हैं और विविद संस करनों में पद्द्दों की संख्या परतक परतक है परन्तु मलीनात ने 121 पद्द्दों पर इसकी टिकाय की गई है इसलिए मुखे रूप से इसके 121 पद्दे ही माने जाते हैं और इन पद्द्द्दों में कवी ने एक विरही पक्ष की मनोवेथा का मार्मिक वर्णन किया है इसके मेग दूतम के दो भाग किये गए हैं पूर्व मेग एवं उत्तर मेग हम अगर थोड़े सी इसकी नच्छना कथानक के बारे में जाने तो पूर्व मेग में जो धनपतिक कुबेर है उनके दारा निर्वासित एक यक्ष यक्ष जो होता है वो अब उसकी मनोवेथा का मार्मिक वर्णन यहां पर किया गया है यक्ष को जब भेज दिया जाता है तो वो अपनी प्रान वल्लभा से दूर होकर भारत की निम्न भूमी में आकर रामगिरी नामक परवत पर वियोग के दिन वेतीत करता है हो वियोगी हो जाता है और इस प्रकार तो यह सब्सक्राइब कर रहा होता है इस प्रकार उसको वहां रहते वैज आट मैहने पूरे होने के बाद जब वशा रित्यू का आगवन होता है तो आख्षाड के मैहने में जब member मेग आते हैं तो उसका प्रेमी हृदे वो विरह की त्रूव बैदना से जागरत हो जाता है और वो अपनी प्रियतमा है उसके पास प्रणे संदेज भीजता है किसके माद्धियम से भीजता है मेख के माद्धियम से यानि कि वह मेख को अपना दूद बनाता है इसलिए इसमें उसका नाम करन मेख किया गया है और वह बेशता है अब इसमें जो वर्णन है वो मार्ग में पढ़ने वाले इस्थानों, पर्वतों, नदियों, नग्रों सभी का चित्तगराही वर्णन किया गया है अगर उत्तर मेग के मैं बात करते हैं तो इसमें अलकापुरी का वर्णन और उसके पतनी की फिरह दशा का वर्णन किया गया है और अंत में जो है मेग जाकर के अपना संदेश सुनाता है अगर आप मेग दूत के बारे में शंक्षेप में बात करें तो इसके जो पूर्व मेग है उसमें बाहे प्रकरती का मनोरम चित्रन है और उत्तर वेग में अंतह प्रकरती के अनुभों का प्रतिष्टित अभीराम वणन है यह कालिदास के प्रकरती के सुक्ष्म चित्रन और साथि साथ मानविये अंतह भावों के सुक्ष्म निरिक्षण का भव्वे बंडार है ये इसका कथानक है और अगर मेगदूद के काव्यात्मक सुंद्रे की बात की जाए तो ये एक अदबुत काव्य है सभी समिक्षकों ने लगभग इसके मुक्त कंट से मेगदूद के परशंशा की है मेगदूद में एक एक पद अपने आप में परिपूर्ण है परिमार्जित है सूसैयते जिन्हें एक सुत्र में पिराव करके एक अनूठे कंटहार का रूप यहाँ पर दे दिया गया है और उसके द्वारा लिखित जो पूरू मेग जो है माइग दूत का पूरू मेग उसमें भारत वर्ष की प्राकर्थिक छटा का सोवनी यह वर्णन है और काव्य प्रकर्ति की लीला भूमिय प्रकर्ति के प्रती मनोरम द्रश्य प्रस्तोद उसमें किया गया है कवी की पेनी द्रश्टी से गिश्म रितू और किस प्रकार से गिश्म रितू में मंद मंद महने वाली नदी इन सब प्रकार से बहुत ही खुप्सुरस से चित्रनिया पर किया गया है पूरु मेग में प्रकर्थिका उत्तर मेग में यक्ष और उसकी प्रेशी की विरहा वस्ता का वर्णन किया गया है इसमें कभी ने मानव हर्दे को मार्मिक मनोहर चित्र मानव हर्दे का मार्मिक और मन करती है और साथ विवश्टा विकलता सभी कुछ इसमें देखने को मिलता है अगर इसकी भाषा शेली की बात की जाया बच्चों तो इसकी भाषा शेली की द्रस्टी से भी एक अनुपम ग्रंथ माना गया है इसमें भाषा पूरितना से प्रांजल और प्रवापून है कहीं पदावली के साथ इसमें भाषा का प्रियोग किया गया है कालिद्यास ने भाषा में यथा संभव जहां जहां आउशक्ता पड़ी वहां अलग-अलग कारों के माध्यम से अपने काववे को एक खुबसूरत कंठहार बनाने में कहीं भी पीछे नहीं रहे हैं कालिद्यास दूत में लस्क राज श्रंगार का मंदन किया है श्रंगार को सवी रसों में रेस्ट माना गया है दिपी पहले समें विप्रलंब श्रंगार है फिर भी कुछ-कुछ लोगों में श्रंगार का भी निपनता पूर्वक वर्णन किया है विप्रलंब श्रंगार वहां पर होता और कला दस्ट कला पक्ष बहा दोनों ही दस्टी से एक सफल काववे हैं इसमें वियोक्षंगार है फिर भी नेतिकता की शिस्टता है इस प्रकार से कह सकते हैं कि मैगदूत एक अधभुत काववे हैं और दिव्वे संदेशों का महा काववे हैं मैगदूत की बहुत लोगप्रिय ताय मानी गई है क्योंकि इस पर सरवादिक टीकाएं लिखी गई हैं मैगदूत पर मलीनात वल्लव देव जिनसेन सरस्वती तीरतिस्मती विशे दक्षणाट चरित्र वर्दनाचारिये आधिकी टीकाओं का विशेश रूप से वर्णन हैं कई टीकाओं जो है मैगदूत के उपर लिखी गई है जो इसकी सेश्टा को पहलक्षित करती है